हेलो फ्रेंड्स, चलिए मैं आपको फिर से एक और नई डिजाइन की लड्डू गोपाल जी के लिए ये ड्रेस बताती हूँ, जिसके लिए मैंने यहाँ पे ये दो कलर ले लिए हैं और मैंने टेन नंबर सिलाई ली हुई है। ये मैंने तीन पिलाई वाली ऊल ली है, आप कोई भी वूल से इस ड्रेस को बना सकते हैं, कोई भी कलर की ऊल ले सकते हैं और कोई भी सिंपल वूल से भी आप ले इसको बना सकते हैं। तो हम तीन प्लाई वाली ऊल से आपको बता रहे हैं। तो आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ इसे ज़रूर लाइक करें, SHARE करें और COMMENT करके ज़रूर बताएँ कि ये हमारी लड्डू गोपाल जी की ड्रेस कैसी लगी। तो चलिए हम बनाना स्टार्ट करते हैं, किस तरह से हमने बनानी है। तो सबसे पहले हम फंदे डालेंगे ब्लू कलर से और ये जो हम ड्रेस आपको बता रहे हैं ये तीन से चार नंबर के लिए हम बता रहे हैं आपको। ये देखिए इस तरह से सभी साइज की मैंने अपने चैनल में ड्रेसें डाली हुई हैं, आप मेरे चैनल में देख सकते हैं। जीरो से लेके टेन नंबर तक की सिलाई वो ड्रेसें मैंने डाली हुई हैं। जो दस नंबर के kanhaji होते हैं उनके लिए भी हमने बनाई हुई है और जीरो के लिए भी। ये देखिए, तो इसी तरह से मैं यहाँ पे बीस फंदे ले लेती हूँ, इसके आगे आपको फिर दिखाऊंगी। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे बीस फंदे ले लिए हैं तीन नंबर के लिए, तीन को और ये चार को भी आराम से आ जाएगी। तो यहाँ पे ये देखिए, सबसे पहले हम बॉर्डर बनाएंगे। एक फंदा हम सीधा बना लेंगे और एक फंदा हम उल्टा बनाएंगे। इस तरह से हम यहाँ पे पहले बॉर्डर बना लेते हैं। ये देखिए, तो ये मुझे बॉर्डर दो सिलाइयाँ बना लेना है और उल्टी तरफ से हम अपना इसमें फिर येलो कलर लगाएंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे दो सिलाइयाँ बॉर्डर बनाएंगे। दोनों तरफ से हमने इसी तरह से बनाते हुए जाना है। जो फंदा हम इधर उल्टा बना रहे हैं दूसरी तरफ हम उसको सीधा बनाएंगे। तो बॉर्डर हम उस तरह से बना रहे हैं जो स्वेटर वगैरह में हम बनाते हैं उसी तरह से। तो चलिए मैं बना लेती हूँ इसी तरह से दो सिलाइयाँ बॉर्डर। तो इसके आगे आपको फिर दिखाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे दो सिलाइयाँ अपना बॉर्डर बना लिया है। ये देखिए इस तरह से, और दोनों तरफ से सेम इसी तरह से ये बन के आया है। इसके बाद मैं उल्टी तरफ हूँ, तो उल्टी तरफ से हम क्या करेंगे, इसमें अपना हम येलो कलर लगा देंगे। कलर आप अपनी पसंद का कोई भी इसमें यूज कर सकती हैं।
ये नहीं है कि जो कलर मैं लगा रही हूँ वो ही आपको लगाने हैं। तो देखिए यहाँ पे हम अपना येलो कलर लगा देते हैं इस तरह से। आप ये कलर भी लगा सकती हैं और जो भी आपके पास कलर है वो भी आप यूज कर सकती हैं। ये देखिए, तो यहाँ पे हमने अपना येलो कलर लगा के इसको धागे को इस तरह से कर लेंगे। यहाँ पे हमने इस तरह से अब हम क्या करेंगे, हमने उल्टी तरफ से अपना येलो कलर लगाया है, सीधी तरफ में हम इसको यहाँ पे फंदे से फंदा बढ़ाएंगे। ये देखिए, तो आगे हैं हम सीधी तरफ, तो सीधी तरफ में हमने फंदे से फंदा बढ़ाना है। तो पहले फंदे पे नहीं बढ़ाएंगे, लास्ट के फंदे पे नहीं बढ़ाएंगे, बाकी के सभी फंदों पे फंदा हम बढ़ा लेते हैं। आप यहाँ पे जाली भी बना के बना सकते हैं इसको, पर बिना जालियों वाली आपको बता रहे हैं हम। तो यानी कि मैं अठारह फंदों पे यहाँ पे फंदा, फंदे से फंदा इस तरह से बढ़ा रही हूँ। ये देखिए, ये देखिए, फंदे को हमने बनाया, पीछे धागा किया, एक फंदा सीधा बनाया। तो यहाँ पे दो फंदे हो चुके हैं एक ही फंदे से। ये देखिए इस तरह से। तो हमने यहाँ पे फंदे से फंदा हम बढ़ाते हुए जा रहे हैं। इसके बाद हम उल्टी सिलाई को पूरा उल्टा बनाएंगे। लास्ट के फंदे पे मैंने नहीं बढ़ाना है। अठारह फंदों पे फंदे से फंदा मैं बढ़ा रही हूँ। ये देखिए, तो चलिए यहाँ पे बढ़ा लेते हैं और लास्ट के पे नहीं बढ़ाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे अठारह फंदों से फंदे बढ़ा लिए हैं और उल्टी सिलाई को भी मैंने बना के कंप्लीट कर लिया है। तो यहाँ पे तीन सिलाइयाँ टोटल मेरी हो चुकी हैं, दो सिलाइयाँ बॉर्डर और एक सिलाई येलो की। इसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे ये देखिए पूरी सिलाई को हम सीधा बना लेंगे। यहाँ पे दो फंदे उल्टे बना लेते हैं सबसे पहले, ये देखिए इस तरह से। इसके बाद मैं पूरी सिलाई को सीधा बनाऊंगी। यहाँ पे चौथी सिलाई को सीधा बना रहे हैं।
इसके बाद पांचवी सिलाई को भी हम सीधा ही बनाएँगे। चौथी को भी सीधा बना रहे हैं, इसी तरह से उल्टी तरफ़ से उल्टा बनाएँगे और सीधी तरफ़ से सीधा सीधा, जिस तरह से हम बना रहे हैं उसी तरह से बनाएँगे। तो यहाँ पे मैं पांचवी सिलाई को भी सीधा बना लेती हूँ, चौथी को भी सीधा बना रही हूँ और इसके बाद पांचवी को भी फिर छठी सिलाई पे आपको फिर से दिखाऊँगी कि क्या करना है। हमने दो सिलाइयाँ वहाँ पे उल्टी बनानी है। तो पहले मैं ये चौथी सिलाई को बना लेती हूँ, इसके बाद पांचवी सिलाई को भी सीधा बना लूँगी। इसके बाद आपको फिर दिखाऊँगी पांच सिलाइयाँ टोटल करके। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे टोटल पांच सिलाइयाँ अपनी बना ली हैं। ये देखिए, तीन सिलाइयाँ, दो सिलाइयाँ मैंने सीधी सीधी बना ली हैं और एक सिलाई पे मैंने फंदे बढ़ाए थे, तो तीन सिलाइयाँ येलो की हो चुकी हैं और दो सिलाइयाँ मेरा बॉर्डर है। इसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे ये देखिए दो सिलाइयाँ मैं पूरी अपनी यहाँ पे उल्टी उल्टी बना लेती हूँ इस तरह से। तो ये मैं छठी सिलाई को बना ली हूँ और सातवीं सिलाई को भी मैं इसी तरह से बनाऊंगी। दोनों तरफ से हम इसको उल्टा उल्टा बनाएंगे। ये मैंने तीन सिलाइयाँ, सॉरी दो सिलाइयाँ सीधी सीधी बनाई थी, ये देखिए। तो चलिए मैं इसी तरह से इसको बना के कंप्लीट कर लेती हूँ। दो सिलाइयाँ और उल्टी सिलाई पे आपको फिर दिखाती हूँ। तो चलिए बनाते हैं इसी तरह से इसको। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे ये सात सिलाइयाँ हमारी टोटल हो चुकी हैं बॉर्डर को लगा करके। यहाँ पे छः सिलाइयाँ हमने येलो से बना ली हैं, सॉरी पांच सिलाइयाँ, और दो सिलाइयाँ हमने ब्लू से बना ली हैं। इसके बाद हम यहाँ पे ये देखिए सात सिलाइयाँ टोटल है, एक दो तीन चार पाँच छः सात। इसके बाद हम यहाँ पे उल्टी तरफ हैं तो उल्टी तरफ से हम इसमें बाजू अपना घटाएंगे। तो बाजू हमने किस तरह से घटानी है, अगर फुल स्लिप बनाना चाहते हैं तो आप फुल स्लिप भी बना सकते हैं। तो यहाँ पे हाफ बाजू की हम बना रहे हैं, तो दो तीन चार और ये पाँच छः और यहाँ पे देखिए कंधे के लिए छः फंदे बना लिए हैं। इसके बाद हम यहाँ पे बाजू अपनी घटाएंगे। यहाँ पे ये देखिए एक दो तीन, चार, पाँच, छ और ये देखिए सात। सात फंदे मैंने बाजू के लिए घटा दिए हैं और यहाँ पे हम आगे के फंदे बनाते हैं। दो पीठ के लिए, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस। लास्ट के फंदे काउंटिंग कर लेते हैं एक बार। दो, चार, छः छः फंदे कंधे के लिए, दो, चार, छः, सात फंदे बाजू के लिए। तो यहाँ पे दस फंदे हम बना चुके हैं पीठ के लिए इस तरह से। अब ये देखिए दूसरी बाजू यहाँ पे हम घटा लेते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ और ये सात। आगे के कंधे के फंदे, छह फंदे ये बुन लेते हैं। तो फंदों को थोड़ा सा बाजू के टाइट ही घटाने हैं, ज़्यादा ढीले नहीं रखने हैं। ये देखिए, तो यहाँ पे ये देखिए इस तरह से दोनों बाजू घट के कंप्लीट हैं। इसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे अपना ये देखिए सीधा सीधा तीन सिलाइयाँ हम सबसे पहले यहाँ पे बना लेते हैं। ये देखिए इस तरह से तीनों हिस्सों के फंदों को जॉइंट करते हुए हम यहाँ पे तीन सिलाइयाँ अपनी कंप्लीट करते हैं। ये देखिए इस तरह से। और इसके आगे आपको फिर दिखाते हैं, चौथी सिलाई को हमने इस कलर से बनाना है। तो यहाँ पे सबसे पहले तीन सिलाइयाँ येलो की बनाते हैं। बाजू घटाने के बाद ये सीधी सीधी तीन सिलाइयाँ हम बना लेंगे इसी तरह से। तो चलिए मैं घटा लेती हूँ, सॉरी बना लेती हूँ तीन सिलाइयाँ। इसके आगे आपको फिर दिखा देती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे अपनी दो सिलाइयाँ सीधी बनाई है और एक सिलाई उल्टी बना ली है। अब यहाँ से हम अपना वापस अपनाएँ ये ब्लू कलर लगाएंगे और ब्लू कलर लगाने के बाद यहाँ पे हम फंदे अपने बढ़ाएंगे। तो यहाँ पे चोली हमारी बन के कंप्लीट है, ये देखिए, और काफ़ी सुंदर लग रही है और बनाने में तो बिल्कुल ही आसान है। तो यहाँ पे ये देखिए ब्लू कलर को लगा के इसके घेरे में हम डिज़ाइन आपको बताएंगे किस तरह से हमने इसका डिज़ाइन बनाना है घेरे में। तो सबसे पहले हम आपको चोली बता रहे हैं यहाँ से, यहीं से हम आपको इसका घेरा बताएंगे किस तरह से मैंने घेरे में डिज़ाइन बनाना है। तो वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ इसे ज़रूर लाइक करें, SHARE करें और COMMENT करके ज़रूर बताएं ये kanhajidi की ब्यूटीफुल चोली आपको कैसी लगी। तो चलिए मिलते हैं घेरे के साथ।
तब तक के लिए बाय बाय। तो देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको इसका घेरा बताती हूँ। तो यहाँ पे ये देखिए, मैंने बाजू के फंदे घटाने के बाद मैंने पूरी टोटल चार सिलाइयाँ बना ली हैं। तीन सिलाइयाँ येलो से बनाई हैं और चौथी सिलाई मैंने ब्लू कलर से बना ली है। अब इसके बाद हम यहाँ पे अपना डिजाइन बनाएँगे और यहाँ पे घेरे के लिए फंदे बढ़ाएँगे। तो यहाँ पे हम ये तीन से चार नंबर लड्डू गोपाल जी के लिए आपको बता रहे हैं। तो यहाँ पे ये देखिए, हम अपना येलो कलर लगा देते हैं। तो तीन फंदे मैं येलो कलर से बनाऊंगी इस तरह से, और एक फंदा हम इस कलर से बना लेंगे। ये देखिए इस तरह से। अब ये देखिए आगे के तीन फंदे हम एक, दो, तीन, और आगे का फंदा हम इस कलर से बना लेंगे। ये देखिए इस तरह से। तो यहाँ पे मैं डिजाइन बता रही हूँ आपको। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ इसे ज़रूर लाइक करें, SHARE करें और COMMENT करके ज़रूर बताएं ये हमारा लड्डू गोपाल जी की ड्रेस आपको कैसी लगी। ये देखिए इस तरह से। तो यहाँ पे हम सॉरी सॉरी एक फंदा ब्लू कलर से, तीन फंदे हम येलो कलर से बना रहे हैं अपना। ये देखिए इस तरह से। अब हमने क्या करना है, यहाँ पे हम जो हमारे येलो कलर के फंदे हैं उन्हीं से हम फंदे से फंदा बढ़ाएंगे। तो यहाँ पे मैं दो सिलाइयों पे फंदा अपना बढ़ाऊंगी। तो देखिए यहाँ पे इस तरह से हम फंदा अपना बढ़ा लेंगे। ये देखिए, और जो ब्लू कलर का फंदा है यही ध्यान रखें, जो ब्लू कलर का फंदा है वो आप सीधा करके इस तरह से बना लें उसको। अब ये देखिए मैंने फंदा आगे ले आई हूँ और यहाँ पे हर फंदे से अपना फंदा बढ़ा रहे हैं। ये देखिए फिर आगे की तरफ करेंगे और फंदे से फंदा बढ़ा लेंगे। तीनों फंदों पे हमने हर फंदे से फंदे बढ़ा लेने हैं, यानी कि तीन फंदे हमने बनाए येलो कलर के, तो यहाँ पे अब छह फंदे हो चुके हैं। आगे का हम इसको सीधा बनाएंगे। धागे को टाइट नहीं रखें, ढीला ही रखें। फिर आगे हम येलो कलर लाके अपना फिर फंदे बढ़ा लेंगे। तो तीन सिलाइयों पे हम फंदे बढ़ा लेते, ओ सॉरी, दो सिलाइयों पे फंदे हम बढ़ा लेते हैं इसी तरह से, फंदे से फंदा। इसके आगे आपको फिर से दिखाते हैं क्या करना है। और ये फंदा हमने ब्लू से इसी तरह से बनाते हुए जाना है। ये देखिए तो बना लेती हूँ।
तो देखिए फ्रेंड्स, हम फंदे से फंदा बढ़ा चुके हैं पहली सिलाई पे, उल्टी सिलाई पे जो फंदे जैसे हैं उसी कलर से हम बनाएँगे। तो उल्टी सिलाई भी हमने बना ली है। अब हम दूसरी सिलाई पे भी इसी तरह से फंदे से फंदा बढ़ा लेते हैं। उसके बाद हमारा ये फंदे सभी जो येलो कलर के फंदे हैं वो येलो कलर से बनाएँगे और जो एक फंदा ब्लू कलर का है वो हम इसी तरह से सीधा सीधा ब्लू कलर से बना लेंगे। तो इसका घेरा हम इसी तरह से सीधा सीधा बना के कंप्लीट कर लेते हैं। एक सिलाई पे और फंदे बढ़ा लेते हैं, यानी कि दो सिलाइयों पे हम फंदे बढ़ा के कंप्लीट कर लेंगे। उसके बाद हम यहाँ पे अपनी सिलाइयाँ इसी तरह से इसका घेरा बनाएँगे और सबसे नीचे लास्ट में हम इसका आपको ब्लू कलर से इसका डिजाइन बताएँगे। मैंने पहले भी आपको बताया हुआ है, काफ़ी लोगों को समझ नहीं आए तो मैं आपको ये दोबारा समझा रही हूँ। तो चलिए मैं पहले इसका घेरे को इसी तरह से बुन लेती हूँ कुछ, इसके बाद इसका ब्लू कलर से आपको डिजाइन नीचे की तरफ बताएंगे किस तरह से हमने बनाना है। तो यहाँ पे घेरे को बना के कंप्लीट कर लेती हूँ सबसे पहले। यहाँ पे देखिए यही ध्यान रखें आप, एक सिलाई पे मैंने फंदे बढ़ा लिए हैं, अब मैं दूसरी सिलाई पे भी फंदे बढ़ा लेती हूँ। उसके बाद हम इसी तरह से इसको बना लेंगे और बनाने के बाद नीचे की तरफ हम इसका डिजाइन बनाएंगे। तो चलिए मैं इसको रेडी करती हूँ, इसके बाद आपको फिर दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने इतना इसका घेरा बना लिया है। दो सिलाइयों पे मैंने फंदे बढ़ाए हुए हैं और इसके बाद मैंने तीन सिलाइयाँ इसी तरह से बना ली हैं, यानी कि दोनों तरफ की छह सिलाइयाँ। दो सिलाइयों पे फंदे बढ़ाए हैं और तीन सिलाइयाँ सिंपल सिंपल इसी तरह से ये बना ली हैं। ये देखिए इस तरह से। तो यहाँ पे टोटल घेरे में पांच सिलाइयाँ टोटल हो चुकी हैं। दो सिलाइयों पे फंदे बढ़ा लिए हैं, तीन सिलाइयाँ इसी तरह से बनाई हैं। और ये देखिए बनाते हम उसी तरह से गए हैं। यहाँ पे हमने ये देखिए, अब ये देखिए हम यहाँ पे आपको डिजाइन बता रहे हैं किस तरह से हमने डिजाइन को बनाना है। तो यहाँ पे येलो वाले फंदे हम येलो से ही बनाएंगे इस तरह से। तो बहुत ही सिंपल सा डिजाइन है एकदम। मैंने इस तरह का डिजाइन अपने चैनल में डाला हुआ है ड्रेस में ही, काफ़ी लोगों को समझ नहीं आया तो मैं दोबारा से आपको बता रही हूँ ये। तो देखिए धागा हम पीछे करेंगे और ये वाला धागा हम आगे लाएंगे। तो देखिए हमने यहाँ पे एक फंदा बनाया, फिर धागा पीछे किया, दो फंदे बनाए, फिर मैंने धागा अपनी तरफ किया, तीसरा फंदा बनाया, फिर धागा पीछे किया, चौथा फंदा बनाया, फिर धागा अपनी तरफ, पांचवा फंदा बनाया, फिर धागा पीछे। तो यहाँ पे एक ही फंदे से मैंने चार छह फंदे बना लिए हैं। छोटा सा बबल्स बनाएंगे यहाँ पे। इसके बाद हम धागा अपनी तरफ करके येलो वाले फंदे येलो से बनाएंगे।
तो देखिए यहाँ पे आगे हैं दूसरे फ्लावर पे। ये देखिए धागा अपनी तरफ करेंगे, यहाँ पे एक फंदा हम उल्टा बना लेंगे इस तरह से, फिर धागा पीछे करेंगे। छह फंदे हम एक ही फंदे से बनाएंगे, यानी कि पांच फंदे, छठा फंदा हमारा यही रहेगा। तो देखिए यहाँ पे फिर से हम बता रहे हैं आपको, इसमें कोई आपको दिक्कत नहीं होगी, खाली एक ही फंदे से आपने इसमें यहाँ पे पांच फंदे बनाने हैं। छठा फंदा हमारा यही रहेगा, यानी कि छह फंदे हमने बना लेने हैं। ये देखिए एक बनाया, धागा पीछे किया, दो बनाए, धागा अपनी तरफ, तीसरा बनाया, धागा पीछे की तरफ, चौथा बना लिया, धागा अपनी तरफ, पांचवा और धागा पीछे छठा। और इसको हम सिलाई से निकालेंगे इस तरह से। ये देखिए बहुत ही इजी है, बिल्कुल सिंपल तरीका है एकदम। तो ये हम दो फ्लावर और इसी तरह से बना लेते हैं और उल्टी सिलाई पे आपको फिर दिखा देते हैं। तो सीधी सिलाई को यहाँ पे बना लिया है, उल्टी सिलाई पे हम आपको एक बार फिर से दिखा रहे हैं। तो यहाँ पे ये देखिए हम इस तरह से उल्टा उल्टा सभी फंदों को बना लेंगे। और जो छह फंदे का मैंने ये फ्लावर बनाया है वो भी मैं छह फंदों को इसी तरह से उल्टा उल्टा बुन लेती हूँ। ये देखिए यहाँ पे हमने छह फंदे बनाए हैं, ये एक ही फंदे से, यानी कि पांच फंदे। तो ये भी हम इसी तरह से बुन लेंगे। ये देखिए एक, दो, तीन, चार और ये पाँच और ये छः। आगे के हम आगे की तरफ से फिर से आपको दिखाएंगे कि सभी फंदों को हमने इसके बाद बंद कर देना है। तो चलिए ये यहाँ पे इसी तरह से ये सिलाई को बुन लेती हूँ, उल्टी सिलाई को। छह फंदे ये भी हमने उल्टे उल्टे बुन लेने हैं और पूरी सिलाई को यानी कि उल्टा बनाना है। और जो छह फंदे हमने इसमें घटाना नहीं है, ये भी छह फंदे इसी तरह से इन्हें बुन लेंगे। तो उल्टी सिलाई को भी मैंने बना लिया है। अब ये देखिए मैंने यहाँ पे सीधी सिलाई में सीधी सिलाई में मैंने इस फंदे पे पांच फंदे बनाए थे, यानी कि छह फंदे। उसके बाद उल्टी सिलाई पे मैंने सभी छह फंदों को इसी तरह से पूरी सिलाई को उल्टा उल्टा बुन लिया है। इसी तरह से मैंने उस ड्रेस में भी इसका बताया हुआ है आपको घेरा। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, अगर आपने कोई यहाँ पे डिज़ाइन बनाना है तो आप बना सकते हैं। सिंपल सिंपल फंदे घटाना चाहते हैं, कोई कंगूरा बनाना चाहते हैं तो बना सकते हैं। अगर मैंने यहाँ पे इसी तरह से सिंपल सिंपल सभी फंदों को बंद कर देना है। अगर आप कोई भी लगे, लेस वगैरह बनाना चाहते हैं तो यहाँ पे बना सकते हैं। तो हम सभी फंदों को इस तरह से बंद करेंगे यहाँ पे। इसी तरह से मैंने उस ड्रेस में आपको बताया है। तो बहुत ही इजी है ये इस तरह का। कोई भी वूल लेके आप यहाँ पे इस तरह का फ्लावर बना सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे हम फंदे बंद कर रहे हैं एक एक करके सभी फंदों को बंद करेंगे। तो यहाँ पे ड्रेस इस तरह से ये बन के कंप्लीट हो जाएगी। सभी फंदे बंद कर देने हैं इसी तरह से। ये देखिए, बनने के बाद इस तरह से ये हमारा इसका लुक आ जाएगा। तो चलिए हम इसी तरह से इसको बना के कंप्लीट कर लेते हैं। ये देखिए, इस तरह से इसका सभी फंदों को हम बंद कर देंगे।